पंडित लाइबेवी के एक हुनहार मेधावी चात्र राजेस जी उपलब आ चुके हम लोग के बीच राजेस जी कैसा रहा आज नए साल का जस्न आपका नए साल का जस्न बहुत अच्छा रहा हम लोग हम लोग पांच साथ दोस्त मिलके बहुत अच्छे से मनाये जिसमें सभी पढ़ने लिखने वाले लड़के थे सब मिलके भेज हो, नन भेज हो, सारा व्यवस्था था वहाँ पे भोलू जी का सहियोग में ड्रूप से था उसमें जिससे की पाटी सफल हो पाया और साथ वज़े से कल साथ वज़े से लेके तीन वज़े तक हम लोग पार्टी इंज्वाई पूरा किये पूरा और अभी उपस्तित हैं पंडित लाइबरेरी में तो जैसा कि आप जानते हैं नए साल का जस्मस पूरे बीस्व में बहुत जोसों खरोश से होता है इस वक्त हमारे बीच मौजूद है सवनी जी एपी नुई यह आपको भी कैसा रहा नहीं साल का सेलिवरेशन न्या साल के सेलिवरिशन तो बहुत ही अच्छा रहा है राज सभी पंडित लाइबरेरी की जितने भी वेक्ती थे सभी ने रात परटी की एए अच्छी तरह से मतलब मेंटेन करते हुए विद्यार्थी का जो होता तरीका उसे मेंटेन करते हुए हमने रात पाटी किया और फिर सुबह पंडित लाइबरेरी में आ गया है पढ़ने के लिए क्योंकि पढ़ाई नया साल में पढ़ाई के साथ शुरोगा तो सालोगर अच्छा जाएगा दे happy new year again okay wishing you all the best for 2024 70 you happy new year, happy new year happy new year, happy new year हैपिवी नूइ यए। हैपिी नूइ ययर अप सबी को देट सारी सुक हूना है इस बश के लिए और ये बश fuckin में एक नया संदेश लाए इस बश में आपको पूरे तींसु पैसर दिन मिलते हैं एक नए तोफ्यक के रूप में और हर एक दिन आपको एक निया चांस मिलता है कुछ नया करने का आपको इस वर्स के लिए बेस्ट अपलग हर एक दिन कुछ अच्छा करके इस दिन को एक उत्सा कबूल करें दो वर्स मंगल मैं हो जी आपको भी हपी न्यू यार मैं स्टुडेंट लोग को यही कहना चाहता हूँ अगर आपका जो टाइम है तो आप टाइम को बरबाद नहीं करें और आपका अगर पढ़ने का टाइम है तो पढ़े और घूमे फिरे जादा नहीं यही कहना चाहता हूँ धन्यवाद हैपी न्यू यार आपको भी हैपी न्यू यएर हैपी न्यू यू उपिया हैपी न्यू और भीया हैपी न्यू येर थैंक यू सेम टू यू आप पंदित लब्रेरी के तरप से सभी बच्चों को क्या नए वर्स के अफसर पर बोलना चाहते हैं कुछ दो सब्द बोलिए सबसे पहले तो आपको भी हैपी न्यू येर और मेरे लब्रेरी के सभी बच्चों को हैपी न्यू येर तो मैं ये संदेश अपने सारे बच्चों को देना चाहूंगा कि जो नया बर्स है मतलब हर एक बर्स आते रहता है तो जो आज साल का जो पहला दिन है आप अपने से प्रॉमिस कीजिए जो भी आपका डिजायर पिछले बर्स फुलफिल नहीं हुआ होगा ठीक है और इसे फुलफिल डिजायर को आप महनत करके अच्छे से परिश्रम करके उसको एचीव कीजिए सक्सेस दीजिए अपने माता पिता और अपने लाइबरी का नाम उचा कीजिए ताइम वेस्ट मत कीजिए मन लागा के पढ़ाई कीजिए और आप लोग अपने आप से ये प्रॉमिस कीजिए कि इस साल थोड़ा इधा है उधार में थोड़ा कम ध्यान लगाना है और पढ़ाई ये दम जम के करना है ठीक है है हैपी नूई यार ये नए साल 2024 पे बच्चों के लिए कुछ स्कीम भी है सर जी बिल्कुल नए साल के उपलक्ष में हम लोगों ने जो वन टाइम फीस पेमेंट होता है शिक्स मन्थ वाला ठीक है उस पे वन मन्थ एडिस्नल जो है मतलब की 5 महिने का फीस आप पेमेंट कीजिए और 6 महिने के लिए आपका जो है बैच वो सब्सक्रिप्सन रहेगा तो ये इस बार हम लोगों ने सोचाए किए मतलब आज से ही लागू है जिने भी इस मोके का लाब उठाना है वो जल्दियां है और जल्दी पाएं है नहीं एक और इसकी हम लोगों ने इस बार लाया है कि जो भी मेधावी दिव्यांग छात रहें ठीक है उनके लिए फीस में 50% का डिस्काउंट रहेगा है एपी न्यूव यार हैपी न्यूव यार